हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। आज हम फिर एक नई स्टोरी के साथ, जिसमें हम इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट करेंगे और मैं अपनी स्टोरी में आपको हर एक वर्ड का, एक एक वर्ड का English to Hindi ट्रांसलेटर करके दिखाता हूँ, जो इंग्लिश पढ़ने के लिए अगर आप शुरू से पहली बार शुरुआत कर रहे हैं तो सबसे महत्वपूर्ण साबित होगा। आज की हमारी स्टोरी का टाइटल है हैरीज़ हॉलीडे और रोज़ाना बहुत से बच्चे हमारे साथ पढ़ते भी हैं, तो आशा करता हूँ आप भी हमें ज्वाइन कीजिए। ये एक हैरी नाम का जो रहता है, एक राक्षस रहता है, उसके ऊपर है जो अपनी छुट्टियों पे जाता है। तो शुरू करते हैं आज की स्टोरी, हैरीज़ हॉलीडे, हैरी की छुट्टियाँ। वंस अपॉन ए टाइम, एक समय की बात है, there was a hairy green monster named Harry. एक समय की बात है, एक हेयरी बालों वाला ग्रीन हरा, एक बालों वाला हरा राक्षस था जिसका नाम हैरी था, named Harry. People of that town loved him. जो उस शहर के लोग थे उसे काफ़ी पसंद करते थे। क्यों पसंद करते थे? Because of his friendly nature. उसका जो मित्रवत व्यवहार था, राक्षस था है ना वो हैरी, फिर भी लोग उसे पसंद करते थे क्योंकि उसका फ्रेंडली नेचर था, मित्रवत। क्यों मित्रवत क्यों था? क्योंकि उसने कभी किसी को हानि नहीं पहुंचाई। वन डे, एक दिन, he decided to go to his cousin Bunty who lived in London. One day, एक दिन, he decided to go to his cousin. एक दिन जो राक्षस था उसने कहाँ जाने का फैसला किया? डिसाइड होता है फैसला। He decided to go to his cousin, उसने अपने चचेरे भाई के पास जाने का फैसला किया। कजिन, और जब भी ये आते हैं कजिन का एक मतलब होता है चचेरा भाई या चचेरी बहन, दोनों के लिए डिनोट होता है। इसके बाद कजिन सिस्टर या कजिन ब्रदर का यूज़ नहीं होता, केवल कजिन से ही डिनोट हो जाता है कि जैसे कजिन यहाँ आया है और हमने यहाँ बंटी का नाम लिया है तो चचेरा भाई खुद ब खुद इसमें क्लियर हो जाता है कि चचेरा भाई है या बहन। वन डे, एक दिन, he decided to go to his cousin, एक दिन उसने अपने चचेरे भाई के पास जाने का फैसला किया, Bunty who lived in London. जो बंटी था, बंटी कहाँ रहता था? लंदन में रहता था। ही पैक्ड हिज बैग, उसने अपना बैग तैयार किया, एंड लेफ्ट फॉर लंदन, और लंदन के लिए रवाना हो गया। ये लीप फॉर होता है, लीप फॉर रवाना होना सिंपल प्रेजेंट में, लेफ्ट फॉर पास्ट में पहुंच गया, लेफ्ट फॉर रवाना हो गया फॉर लंदन, लंदन के लिए। When people in train saw him they got scared and moved on to another bogie. वो राक्षस था। When people in train, जब लोगों ने उसे, when people in train saw him, जब लोगों ने उसे ट्रेन में देखा, दे गोट स्केयर्ड, वे डर गए, and moved on to another bogie, और जो एक डिब्बा था उस बोगी से दूसरे बोगी में चले गए, एक डिब्बे से दूसरे बोगी में डर के मारे चले गए।
On reaching London he went up to Bunty's house and shouted hey bro look. जो मोनिस्टर था ऑन रीचिंग लंदन, लंदन पहुंचकर he went up to Bunty's house, वो बंटी के घर तक गया एंड शाउटेड और चिल्लाया, हे ब्रो लुक, अरे भाई देखो। जब वो गया तो उसने उसे आश्चर्यचकित किया कि हे ब्रो देखो, हु इज़ हियर, देखो यहाँ कौन है। ऐसा जाके उसने जो ग्रीन मोनिस्टर था, हैरी था, उसने जाके अपने भाई बंटी से कहा, कज़िन से कहा। व्हेन ही सा हैरी, जब उसने हैरी को देखा, स्टैंडिंग आउटसाइड हिज हाउस, अपने घर के बाहर खड़ा हुआ, स्टैंडिंग खड़ा हुआ, आउटसाइड बाहर, हिज अपने हाउस घर। मैंने हर एक वर्ड का जो हिंदी में मीनिंग होता है वो नीचे लिख दिया है, जो आपको इंग्लिश सीखने में सबसे बड़ा मील का पत्थर होगा, क्योंकि आप अगर अपने हिसाब से सीखेंगे, अगर पहली बार सीख रहे हैं तो नहीं सीख पाएंगे। थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है पर इतना भी नहीं। मैं आसान बनाने के लिए आपके साथ हूँ। व्हेन ही सा हैरी, जब उसने हैरी को देखा, सा होता है देखा, व्हेन ही सा हैरी, जब उसने हैरी को देखा, स्टैंडिंग आउटसाइड हिज हाउस, अपने घर के बाहर खड़े हुए, ही बीकेम हैप्पी, वह खुश हो गया, and decided to take him to show place in London, और उसने फैसला किया उसे जो लंदन में कुछ स्थान हैं फेमस फेमस उन्हें दिखाने का कि यहाँ घूमेंगे वहाँ घूमेंगे, जितने भी स्थान उसकी याद थे उसने फैसला किया कि मैं उसे यहाँ यहाँ घुमाऊँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले, they went to the museum called Madame Tussauds museum. सबसे पहले वे मैडम तुसाद का जो म्यूज़ियम है वहाँ गए। लंदन में एक काफ़ी फेमस जगह है Madame Tussauds museum. Harry was excited to see, Harry देखकर काफ़ी उत्साहित हुआ। द वैक्स फिगर, मोम के पुतले, वैक्स होता है हमारा मोम, मोम के पुतले, ऑफ फेमस फुटबॉलर, जो प्रसिद्ध फुटबॉलर थे उनके मोम के पुतले, पॉप स्टार्स, पॉप स्टार्स के, एंड काइंड्स, और इसी तरह जो भी प्रसिद्ध प्रसिद्ध लोग थे उनके पुतले देखकर वो खुश हुए। वहाँ शायद सचिन जो हैं, सचिन तेंदुलकर भारत के, उनका भी मोम का पुतला लगा हुआ है, और लता जी का वगैरह सबके वहाँ पुतले हैं। After seeing the museum, museum को देखने के बाद, they sat on the bench to take rest. Museum देखने के बाद वे बेंच पर बैठ गए आराम लेने के लिए। चिल्ड्रन सा दैम, बच्चों ने उन्हें देखा, sitting on the bench, bench पर बैठे हुए, एंड सैड, और कहा, to their mom that these monsters look like a real monsters. Children saw them, बच्चों ने उन्हें देखा, सिटिंग ऑन द बेंच, जब वो बेंच पे बैठकर आराम कर रहे थे तो बच्चों ने उन्हें देखा sitting on the bench, and said to their mom, और अपनी माँ से कहा, दैट की these monsters look like a real monsters, ये जो राक्षस हैं एकदम असली के दिख रहे हैं, एकदम असली या वास्तविक दिख रहे हैं। जस्ट देन, ठीक तभी, हैरी मूव्ड स्लाइटली, ठीक तभी हैरी हल्का सा हिला, एंड चिल्ड्रन क्राइड, और बच्चे रोने लगे। They are real monsters and ran away, वे असली के जस्ट देन, ठीक तभी, Harry moved slightly and children cried, ठीक तभी जो हैरी था मूव्ड स्लाइटली हल्का सा हिला, एंड चिल्ड्रन क्राइड और बच्चे रोने लगे। दे आर रियल मॉन्स्टर्स, वे वास्तविक राक्षस हैं या वे असली के राक्षस हैं। एंड रेन अवे, और वे भाग गए। आफ्टर दैट, उसके बाद, they decided to go to the fair ground, उसके बाद उन्होंने मेले के मैदान में जाने का फैसला किया। फेयर ग्राउंड होता है मेले का मैदान, फेयर मेला, ग्राउंड मैदान। डिसाइडेड फैसला किया। And boarded a red double decker bus, और एक लाल डबल डेकर होती है जिसमें ऊपर और नीचे बैठने की व्यवस्था होती है और ऊपर से स्पेशली खुली रहती है। And boarded a red double decker bus, और एक लाल डबल डेकर बस में चढ़ गए। इन लंदन, लंदन में, no one has seen a green monster travelling in a bus, London में किसी ने भी एक हरे जो हरा राक्षस था उसे कभी भी बस में यात्रा करते हुए नहीं देखा था या नहीं देखा। So the people in bus, so the people in the bus screamed and got out of the bus. So इसलिए द पीपल जो लोग थे, इन द बस जो लोग बस में थे, स्क्रैम्ड चिल्लाए, and got out of the bus और बस से उतर गए। व्हेन बस ड्रॉप्ड दैम, जब बस ने उन्हें उतारा, ऑन द फेयर ग्राउंड मेले के मैदान में जब बस ने उन्हें उतारा, वी क्राइड हैरी, वी कहते हुए जो हैरी था हरा राक्षस था वो रोने लगा या रोया। हियरिंग दैट थंडरस वॉइस, उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ थी। हियरिंग दैट थंडरस वॉइस, उसकी गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनकर, people fell off the giant wheel, लोग बड़े से पहिए से गिर गए। बड़ा सा पहिया किसकी बात कर रहे हैं? ये जो झू-, जो राउंड राउंड घूमता है, जो झूला होता है, उसकी बात। People fell off the giant wheel, लोग बड़े से पहिए से गिर गए। हैरी एंड आई बंटी, हैरी और मैं Bunty, took the pleasure of rides, हमने जो मेले में राइड्स थी उसका आनंद लिया। इन फेयर ग्राउंड, जो मेले में जितनी भी राइड्स वगैरह थी, राइड्स सवारियाँ थी या कोई भी चीज़ ऐसी थी, उन सब का आनंद लिया हैरी और मुझ बंटी ने। They started feeling giddy after taking rides, और कोई कोई जब झूले पे झूलता है तो उन्हें चक्कर आने शुरू हो जाते हैं। दे स्टार्टेड फीलिंग गिडी, उन्हें चक्कर महसूस हुआ या वो चक्कर महसूस करने लगे। आफ्टर टेकिंग राइड्स, जब उन्होंने सवारी कर ली थी उसके बाद उन्हें चक्कर महसूस हुआ। And took a rest for some time, और कुछ समय उन्होंने आराम किया। देन फिर बंटी सेड टू हैरी, फिर बंटी ने हैरी से कहा दैट की He must travel in tube. Tube एक प्रकार का वो रहता है जिसके अंदर कोई ट्रेन वगैरह चलती है अंडरग्राउंड, मतलब ज़मीन के अंदर। तो देन फिर बंटी सेड टू हैरी, फिर बंटी ने हैरी से कहा, जो लड़का था उसने हैरी से कहा that he must travel in tube, कि उसे जो ट्यूब है उसके अंदर यात्रा करनी चाहिए। It's amazing to travel in a underground train, यह काफ़ी रोमांचक होगा या आश्चर्यजनक होगा एक जो भूमिगत ट्रेन है उसके अंदर सफ़र करना। ही सैड, उसने कहा, जो बंटी था ये शब्द उसके थे कि जो ट्रेन अंडरग्राउंड ट्रेन होगी उसके अंदर सफ़र करना, अंडरग्राउंड ट्रेन भूमिगत ट्रेन, उसके अंदर सफ़र करना काफ़ी रोमांचक होगा। They went to the big castle underground station, जो नीचे ज़मीन के अंदर जो वो बने रहते हैं अंडरग्राउंड स्टेशन, तो वो काफ़ी बड़े रहते हैं, लाइक महल की तरह होते हैं। तो दे वेंट, वो गए टू द बिग कैसल, एक बड़े से महल की तरह जो था भूमिगत स्टेशन था, अंडरग्राउंड स्टेशन, वहाँ गए। But they were not allowed to travel in train, लेकिन उन्हें जो ट्रेन थी उसके अंदर यात्रा करने की अनुमति नहीं थी। बिकॉज, क्योंकि monsters were not allowed in train, उन्हें अनुमति नहीं थी क्योंकि राक्षस थे वो, और राक्षसों को ट्रेन में अनुमति नहीं होती सवारी करने की। So Bunty took him to a secret place under the castle. So तो Bunty took him to a secret place, Bunty जो था उसे एक गुप्त स्थान पर ले गया। अंडर द कैसल, जो वो महल था, जो रेलवे स्टेशन का महल था, उसके नीचे ले गया। Where are we asked Harry, Harry जो राक्षस था उसने पूछा हम कहाँ हैं। We are in a dungeon, dungeon होता है काल कोठरी या तहखाना। We are in a dungeon, हम काल कोठरी में हैं। रिप्लाइड बंटी, बंटी ने उत्तर दिया। It was a dark and spooky place, even they were scared. It was a dark and spooky place, ये अंधेरी और डरावनी, स्पोकी होता है डरावनी और डार्क होता है अंधेरी। It was a dark and spooky place, यह एक अंधेरी और डरावनी जगह थी। इवन दे वर स्केर्ड, यहाँ तक कि जो मोनिस्टर था राक्षस वो भी डर रहा था और जो बंटी था वो भी डर रहा था। इवन दे वर स्केर्ड, यहाँ तक कि वे भी डरे हुए थे। दे केम आउट, वे बाहर आ गए। And came back to the clock tower, वे बाहर आ गए और वापस घंटा घर पर आए। क्लॉक टावर होता है घंटा घर, वे वापस आए आए और घंटा घर आ गए। Harry was very happy, Harry काफ़ी खुश था। He had a wonderful day, Harry काफ़ी खुश था कि उसका दिन शानदार रहा।
एलास हाय, एलास जैसे हाय बोलते हैं उस टाइप से, alas hi, it is time to go back to home. अरे जाने का समय हो गया है, आश्चर्यजनक भाषा में उसने बोला, हाय जाने का समय हो गया है, हमें अब चलना चाहिए। सैड हैरी, हैरी ने कहा। So they hugged each other, hugged होता है एक दूसरे को गले लगाना। सो तो दे हग्ड ईच अदर, तो उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया या वे एक दूसरे के गले मिले। And Harry said to Bunty that, और जो हैरी था उसने बंटी से कहा कि he had a splendid time with him, उसने बंटी से कहा कि उसका जो समय था उसके साथ बहुत अच्छा रहा। He thanked Bunty to make his stay lovely and very pleasant, उसने उसका धन्यवाद किया उसके आवास को प्यारा और बहुत सुखद बनाने के लिए। काफ़ी अच्छा दिन बीता। तो ये थी हमारी आज की स्टोरी, आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। इस स्टोरी में मैंने जितने भी वर्ड थे उन सब का मीनिंग लिख दिया था, एक दो वर्ड छूट गया था तो वो इतने डिफ़िकल्ट नहीं थे जो कि उनका ना समझ में आए, सब इजी थे। आशा करता हूँ आपको ये समझ में आई होगी। आप इसका एक बार और रिवीजन करना और इसी तरह की हम वीडियो लाते रहते हैं। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ सुबह। अगर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। और अगर कुछ भी कमी लगी हो या आप कुछ सुधार चाहते हैं या फिर आप किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगा। मिलता हूँ कल सुबह। जय हिंद।